कि नमस्कार दोस्तो पैसा में आउसर था कैना आप से ओव लोड रिले के बारे में बात करूंगा और लोड रिले काम किसी तो करता है लेकिन उससे पहले बता है शन्टिया पार्ट होते हैं क्या क्या भाग था है दोस्तों पहला होता है हमारा armature, मैं आपको सारे नाम में लिख दिया हूँ, फिर निया इसकत क्या है। तो अब मताता हूं आर्मेचर का काम क्या होता है आर्मेचर यह कामन ट्रेमिनल होता है यह आर्मेचर को जोड़ने का काम परता है इसके बाद जो तो हमारे आता है इस्प्रिंग जोटा है यह इस्प्रिंग जब रिले बंध होती है तो आर्मेचर को एंस्टी काउन्टेक्ट से जोड़ता है कि यह पर यूं कह एक यह सेथि सार्विक एसके आपकाय यह जो कम पकोन टीमें canad it होता है जो जैसे आपने देखा होगा ई आई यू अगार के बने होता है इसे हम योग बोलता है इसके बाद आता है हमारा contact contact दोस्तों क्या होता है जब हम coil में supply देंगे तो यह हमारे contact nc contact nc और no contact जब हमको motor on करना होगा तो हम यह बहुत करेंगे अन्नो तो यहां से जब coil में positive देंगे तो यह तुरंत ही हमारा coil active हो जाएगा और यहां से यह एन्नो पर जोड़ जाएगा जिससे हमारी motor चाल जाएगा अगर आपको motor बंद करना है तो हम nc दबाएंगे यानि stop पूस बटन तो फिर यहां से यह बंद हो जाएगा मैंने आप से पहले ही रिले का प्रेटिकल आपको बता चुका हूं प्रेटिकल की भाग क्या working कैसे होती है करेंट शट करना रिले और इसकी tripping point सब कुछ मैं आपको बता चुका हूं यह इसका डियाग्राम की सुटों में बता रहा है किसकी working कैसी होती है इसके बाद जो जो जोस्तों आता है कोई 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 बेसिकली 220 बोल्ट 414 बोल्ट 12 बोल्ट चोविस बोल्ट डीसी और 12 डीसी चारों में आता है जैसे हम कुछ आप जरूद होती है वहां पर प्रिरूप करते हैं लेकिन तो यहां बाद कर रहा हूं मैं वह 220 बोल्ट 2 called रिले बाद कर रहा हूं क्या है आप थीक हृए 220 बोल्ट रिले के जब जब इसमें यह सप्लाई जाएगी 220 बोल्ट हमसके nc contract से लेंगे तो यह तुरंत ही हमारी coil जो है एक्टिव हुआ जाएगी जो भी हम इसको command देंगे अन्नो का अन्नो दबाएंगे तो हमारा यह motor चल जाएगा कर nc command देंगे यानि nc को दबाएंगे तो हमारा यह बंद हो जाएगा अब दोस्तों बात यहाती है कि यह रिले और पोजिशन में होता है तब कॉमन वाला पॉइंट nc में जुड़ा होगा यानि स्थ्रॉट होगा दोस्तों जब हमारा रिले बंद होगा यानि हमारी motor बंद होगा जो भी हमारी equipment लगे हुआ है इसके तो जो हमा जैसे ही हम कॉमन वाले पॉइंट को यानि आर्मेचर को ओन करेंगे स्टार्ट पूट बटन से तुरंत यह इधर से चिपक के हटके इधर चिपक जाएगा तो यह हमारा जो भी हम कमांड देंगे तो अगर हम स्टॉप दबाएंगे तो यह आर्मेचर वाला इसमें चिपक जाएगा हमारे मोटर बंद जाएगी अगर अनो दबाएंगे यह हमारा यहां फिचे बग जाएगा यहां पर हमारे मोटर चाल हो जाएगा अब बात करते हैं दोस्तों जब इसमें 200 ब्यूस बूल्ट या चाव स्ट्राइज बोल्ट जो भी हम सप्लाई इसको देंग प्रड नहीं हो रहा है या फिर मोटर नहीं चल रहा है तो आप सबसे पहले क्या करिए कि आप इसकी कोईल चिकल लीजिए क्योंकि जब यह कोईल जल गई होगी तो फिर यह सप्लाई को आगे मलब मन्या को बताया था कि रिले में 95 और 96 नंबर होते हैं 95 कॉमन होता है 96 तो जो भी हमको यूज़ करना है तो जैसे अगर यह कोईल हमाई जल गई होगी तो यह कॉमन से बहाद जब MS میں हम इसमें लेंगे ए हाह् तो आप सबसे पहले मल्टी मेटर से चिक करिए कि यह कोईल हमाई सही है कि नहीं सही है आखिर हमारा मोटर क्यों चल दा है जब यह सही हो तब आप कॉंड़ेटर की कोईल तो नहीं कहीं जल गई है अगर वह भी सही हो तो फिर आप मोटर पे जाए मोटर को चेक करिए आपको जरूर कुछ फाल्ट मिल जाएगा उसमें तो दोस्तों यह हो गया कि नौर्मल पोजीशन पर अगर अगर इसमें सप्लाई नहीं है तो यह कोईल हमारी नौर्मल पोजीशन पर रहेगी यानिकि बंद रहेगा अब रिले खित्ति प्लाइक होते हैं जोस्तों अगर मैं पोल के आधार पर बात करूँ तो ये 2 पोल और कि आधिनफो वीयल थे दोनों में आता है उसके स्टार्टम में दो पोल के रिले लगे होते हैं तोकि समांटमे रियोख रिए और जो हमारा 3 face का होता है तेनों face आते हैं और यह 3 pole का होता है 3 pole input और 3 pole output से हमको निकल जाएगा अब दोस्तों bolt के अधार पर अब अगर मैं आपसे bolt की अधार पर बात करूं तो यह bolt के अधार पर तो यह 220 bolt 440 bolt 12 bolt जोस्तों यह होगी हमारा section AC का कि और 24 यह हमारा सेक्षन हो गया डीसी का के रिले दोनों में आता है एसी दोनों में आता है जैसे जिसकी जहांब प्रकार होती हुआ होती है अब दोस्तो रिले कितने प्रेगार के होते वह भी मैं आपको बता दूं रिले जो मुलाब मुखमुक्च नुमेन है वह मैं आप अब्म किस तत्थी होते हैं रिले दोस्तों पहला जो होता है जो पहला होता है वो मरकरी और पहला होता मरकरी दीले मरकरी दीले एख बीद त्योले दूसरा जो हता है ओर्लोड रिले इसके बाद जो तीसरा नंबर है मल्टी वोल्टेज रिले इसके बाद जो हमारा अगला है वो है चौथा नंबर स्टैटिक रिले इसके बाद तोस्तोMr. अगला नंबर है मसीन टूल रिले मसीन टूल रिले मसीन टूल रिले दोस्तो मैं उम्मिद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया हो कि ये रिले कैसे काम करता है अगर समझ में आ गया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा सब्सक्राइब करने के बाद और नोटिप्रिकेशन का बटन देवर दबा दिजेगा और एक लाइक भी कर दिजेगा तब तक दोस्तो अगर कुछ छूड़ गया हूँ मुझसे बताना तो आप में डाउट चल ला हो तो मुझे आप बताए कमेंट करके मैं इस पर आपको एक अच्छा से अच्छा वीडियो बना के दूंगा तब दोस्तों अपना ख्याल रखिए और कुछ जो रोज नहीं सीखते रहिए नमस्का कर दोस्तों है